नमस्कार। आपने काफी कहावतें तो सुनी होंगी, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, या लोमड़ी जब अंगूर तोड़ नहीं पाती तो एक वाक्य देती है कि अंगूर तो खट्टे थे। तो चलिए इसी पर आधारित आज की जो सियासी गर्मी तेज चल रही है उस पर चर्चा करते हैं। लाइक एंड शेयर कीजिए इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लीजिए ताकि आप 2024 चुनाव की कोई भी अपडेट मिस ना कर पाए, क्योंकि अब हम फील्ड में आप लोगों को ग्राउंड पे ऐसे ऐसे सर्वे निकाल कर देखने वाले हैं जो चुकाने वाले हैं, क्योंकि चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, हर नेता इस बार विधायक बनना चाहता है, हर वर्कर इस बार विधायक बनना चाहता है और हर विधायक इस बार सीएम बनना चाहता है, चाहे वो बीजेपी पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो, दोनों ही पार्टियों में गुटबाजी देखने को मिल रही है। बीजेपी पार्टी में हर कोई विधायक या हर कोई पुराना, चाहे वो आरएसएस का सदस्य ही क्यों ना हो, चाहे वो पार्टी का सदस्य ही क्यों ना हो, चाहे जो भी कदावर नेता बीजेपी से जुड़ा हुआ है, उनके पेट में पच नहीं रहा है कि नायब सिंह सैनी सीएम बने। तो इसलिए हर कोई चाहता है कि वो नायब सिंह सैनी को साइड में करके सीएम बने। यही कांग्रेस पार्टी में कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को साइड में लगाकर हम भी सीएम बन जाएं। चलिए ये गुटबाजी चलती रहेंगी तो पार्टी तय करेगी कि किसको सीएम बनाना है, किसको सीएम नहीं बनाना है। लेकिन नाच न जाने आंगन टेढ़ा, यानी दुष्यंत चौटाला भाजपा से गठबंधन तोड़ दिए हैं, गठबंधन उनका तोड़ दिए गए हैं, गठबंधन टूट गया है, लोकसभा चुनाव में जमानत भी नहीं बचा पाए हैं और दावेदारी राज्यसभा सीट के लिए समर्थन देने की कर रहे हैं। ये साफ साफ देखा जा सकता है कि दुष्यंत चौटाला जी के विधायक उनके काबू में नहीं है। देवेंद्र सिंह बबली हो, दादा रामकुमार गौतम हो, जोगीराम सिहाग हो, यानी उनके विधायक ही उनके कंट्रोल में नहीं है, तो कैसे वो समर्थन दे सकते हैं। इस पर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने साफ साफ कह दिया है कि पहले दुष्यंत चौटाला जी अपने 10 विधायकों के साइन एक पेज पर लेकर रखें, या 10 विधायकों को इकट्ठा तो करें, उसके बाद जो जुमलेबाजी है वो करें। वो बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि दुष्यंत चौटाला जी के विधायक उनके काबू में नहीं है। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 13 विधायक चाहिए कांग्रेस पार्टी को। अगर कांग्रेस पार्टी अपना उम्मीदवार भी उतारती है तो कांग्रेस पार्टी के अलावा उसे अन्य 13 उम्मीदवार चाहिए, वो पॉसिबल भी हो जाएगा। या कांग्रेस पार्टी या विपक्षी दल अगर मिलकर अपना एक कैंडिडेट मैदान में उतारती है तो पॉसिबल भी हो जाएगा कि वो जीत जाए। लेकिन कब पॉसिबल होगा? जब दुष्यंत चौटाला जी के 10 विधायक एक साथ इकट्ठा हो, निर्दलीय विधायक एक साथ इकट्ठा हो, या अन्य विधायक चाहे वो आईएलडी, अभय सिंह चौटाला भी वोटिंग करें, यानी सभी विपक्षी दल एक साथ इकट्ठा हो, तभी पॉसिबिलिटी बनती है कि राज्यसभा की सीटें विपक्ष के खाते में चले जाएं। उम्मीदवार के तौर पर चाहे विपक्षी पार्टी इकट्ठा होकर किसी को उतारे। लेकिन उससे पहले इस बात में दम है, Hooda की इस बात में दम है कि जेजेपी पहले अपने दस विधायकों को इकट्ठा तो कर लें। जनता को बरगलाने के लिए राजनीतिक सरगर्मियां काफी तेज हो रही है। मीडिया के अंदर काफी काफी बयानबाजी सुनने को मिल रही है। सुनने में आया है कि पूर्व मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जी दावा कर रहे हैं कि इस बार तो सीएम हम ही बनेंगे। चलिए अच्छा है, कोशिश करनी चाहिए। जिस प्रकार से उन्होंने 2019 चुनाव के अंदर एकदम से मजबूती के साथ 10 सीटें हासिल की थी, इस बार भी क्या पता वो नया संगठन बनाने जा रहे हैं। नया संगठन क्या पता इस मजबूती से चुनाव लड़े कि Haryana के अंदर फिर से किंग मेकर बन जाए। इस बात में कोई संदेह नहीं है, क्योंकि दुष्यंत चौटाला जी वो नेता है, वो युवा नेता है जो कोई भी नेता नहीं कर पाया, वो दुष्यंत चौटाला जी ने कर कर दिखाया है। Haryana के विधानसभा चुनाव में जिस प्रकार से जेजेपी पार्टी की हिस्सेदारी रही सरकार के अंदर, वो काफी तारीफ के योग्य है। वहीं पर उससे पहले युवा सांसद के तौर पर दुष्यंत चौटाला जी ने जिस प्रकार से देश के अंदर नाम कमाया है, जो कार्य किए हैं, उस चीज को लेकर जनता का प्यार उनको 2019 चुनाव के अंदर भी मिला, लेकिन 2024 लोकसभा चुनाव के अंदर नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? इसका मेन रीजन है बीजेपी के साथ गठबंधन। अब जेजेपी पार्टी खुद ही मानती है कि बहुत बड़ी गलती थी बीजेपी के साथ गठबंधन, क्योंकि बीजेपी पार्टी ने गठबंधन कर कर जेजेपी पार्टी को बिल्कुल जीरो ही कर दिया। उनके विधायक कम तक कमजोर कर लिए गए हैं, जनता के वोट बैंक तक कमजोर तोड़ दिए गए हैं, यानी लोगों की नाराजगी भी देखने को मिली। अब देखते हैं कि Haryana के पूर्व मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जी क्या वो नाराजगी दूर कर पाएंगे, क्या वो वाकई में 2024 चुनाव के अंदर मजबूती से खड़े हो पाएंगे? आपके क्या विचार है, कमेंट करें। बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। जय हिंद साथियों।